हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कुछ और क्वेश्चंस कर लेते हैं प्ले विद patterns से रिलेटेड। क्वेश्चन नंबर 28, ये पिक्चर्स आपको दिखने में बड़े इजी लग रहे हैं, आ, हैं इजी लेकिन थोड़ा सा आप ट्रिकी है, इसको बड़े ध्यान से आप लोगों ने देखना है। जैसे क्वेश्चन नंबर 28 आप इसको बहुत ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 28, इसमें क्या है, ए पार्ट में इसमें क्या छोटे छोटे बॉक्सेस बने हुए हैं और उसमें आपको जैसे 1 2 3 4 5 बॉक्सेस बने हैं और 2 ब्लैंक बने हैं। 2 बॉक्सेस, 2 जो आगे ब्लैंक है उसमें कैसे आगे फिगर आएगी, इसको आपको कंप्लीट करना है, इस patterns को कंप्लीट करना है। तो patterns जब भी दिया होता है आपको रूल दिया नहीं है, जब भी आपको टेस्ट में आएगा तो इसमें आपको रूल लिखा नहीं होगा, आपने खुद उसमें चेक करना है कि कौन सा रूल इस पर लग रहा है, उसी हिसाब से आपको आगे कंप्लीट करना है patterns को। ठीक है, तो आप इसमें हम देख लेते हैं रूल। रूल तो क्या है, फर्स्ट रूल तो ये है कि सारे क्या हैं, बॉक्सेस हैं। तो फर्स्ट तो ये है कि इसमें क्या आ जाएगा, अगला जो है क्या आएगा, बॉक्स ही आएगा। ठीक है, ये जो दो होंगे बॉक्स, दो, दो ब्लैंक हैं, ये क्या आएँगे, बॉक्सेस आएँगे। दो इक्वल बॉक्स बनाना आप लोग, इसमें मुझे, अ, ड्रॉ करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, तो आप इसमें क्या करेंगे, दो बॉक्स बना लेंगे। ठीक है, अब हमें सेकंड चीज़ ये देखना है कि इसमें कलर कौन सा आएगा। फर्स्ट क्या है, now check it, first is pink, then green, then pink, then green, then pink. तो फिर क्या आएगा आगे, आगे फिर से हमारा क्या आ जाएगा, पिंक आ जाएगा नेक्स्ट बॉक्स। तो हम नेक्स्ट बॉक्स में क्या कर लेंगे, हम कलर पिंक नहीं, पिंक तो आ चुका है, तो इसमें कौन सा आएगा कलर, पिंक के बाद ऑल्टरनेट, अ, कलर्स क्या है बॉक्स में ऑल्टरनेट आ रहे हैं, तो पिंक के बाद फिर कौन सा कलर आ जाएगा, ग्रीन कलर आ जाएगा। तो आप इस बॉक्स में ग्रीन वाला कलर फिल कर लोगे और नेक्स्ट फिर से क्या आ जाएगा, रे-, अ, उसके बाद फिर से पिंक, नेक्स्ट वाले बॉक्स में क्या आ जाएगा कलर, पिंक कलर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको रूल पहले चेक करना है कौन सा रूल होगा, फिर आपको उसको कंप्लीट करना है। तो ये हो गया आपका, देखो pink green pink green pink green then pink, तो ये आपका आंसर कंप्लीट हो गया। ऐसे ही आपको नेक्स्ट क्वेश्चन देख चेक करना है। Now check second, अब सेकंड वाले क्वेश्चन में देखो फर्स्ट बॉक्स then circle, क्या है, box then circle, box circle, box circle, फिर आगे फिर से बॉक्स और बॉल, मतलब आ, आ, बॉक्स बना हुआ है, उसके बाद rectangle shape, then circle, rectangle circle, rectangle circle. तो फिर अगला क्या आ जाएगा आपका, फिर से रेक्टेंगल, फिर उसके बाद क्या आएगा? सर्कल बन जाएगा आपका, ठीक है। तो जैसे आपका patterns है उसी हिसाब से आपको उसमें कलर भी करना होगा। देखो अब रेड कलर का बॉक्स है, फिर येलो है, फिर रेड, येलो, रेड, येलो, तो फिर नेक्स्ट क्या आ जाएगा आपका कलर? रेड। अब ये आप देखो फिर से क्या कलर क्या मिलेगा, क्या क्या आएगा इसमें? रेड, और then और सर्कल का कलर क्या है? सर्कल का कलर है येलो, येलो सर्कल, ठीक है। तो इसमें क्या है आपको चेक करना है, देखो कौन कौन से कलर है। रेड कलर के बॉक्स है, बॉक्स है, फिर येलो कलर का सर्कल, फिर रेड कलर का बॉक्स, फिर येलो कलर का सर्कल, ठीक है। देखो red box, then yellow circle, red box, yellow circle, red box, yellow circle, red box, yellow circle. तो इसी तरीके से आपका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा red box and yellow circle. ऐसे आपको आप नेक्स्ट में देखना है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सी, इसमें आपको चेक करना है। इसमें आपके तीन अलग-अलग टाइप के शेप्स बने हुए हैं। देखो रेक्टेंगल, रेक्टेंगल बना है, सर्कल, then triangle, और इसमें रेड कलर का rectangle, then green circle, then yellow triangle, then blue rectangle, then red circle, then green. अब इसमें देखो कुछ समझ नहीं आ रहा है कि कौन सा कलर आ रहा है, कौन सा शेप आ रहा है। इससे पहले वाले में देखो क्या था, क्वेश्चन नंबर बी में क्या था, बॉक्सेस रेड कलर के थे और सर्कल क्या थे, येलो कलर के थे। लेकिन क्वेश्चन नंबर सी में देखो बॉक्सेस रेड भी है, ब्लू भी है, येलो भी है, अलग-अलग कलर के आ रहे हैं। तो आपको इसमें ढूंढना है कि इसमें क्या रूल ऐसे बना रखा है जिससे ये patterns बन रहा है, ठीक है। तो हम ट्राई करते हैं कि सबसे पहले तो हम इसमें हम जब हमें ऐसा थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ आपको दिखती है तो हम क्या करते हैं, उसको दो चीज़ों में ब्रेक कर लेते हैं। जैसे फर्स्ट तो हम देखते हैं कि इसमें पहला शेप क्या आ रहा है, क्या आएगा, ठीक है। हम कलर अभी नहीं देखेंगे, ठीक है। तो पहले हम चेक करते हैं कि इसमें नेक्स्ट शेप क्या आएगा, ओके। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे शेप, कलर की बात हम नहीं करेंगे अभी, ठीक है। तो हम अलग-अलग ब्रेक कर लेते हैं क्वेश्चन को, दो पार्ट में ब्रेक कर लिया हमने क्वेश्चन नंबर सी को। पहला पार्ट क्या है, शेप। तो हम पहले शेप चेक कर रहे हैं। तो देखो शेप क्या आ रहा है, rectangle, circle, triangle, rectangle, circle, triangle. देखो ये तीनों रेक्टेंगल, सर्कल, ट्रायंगल, फिर से रेक्टेंगल, सर्कल, ट्रायंगल, और फिर उसके बाद रेक्टेंगल आया, सर्कल आया, लेकिन ट्रायंगल नहीं आया। That means कि अगला हमारा क्या आएगा इसमें, ट्रायंगल आएगा।
ठीक है? तो ये क्या आएगा? ट्रायंगल आएगा। इसको आप ठीक से ड्रॉ कर लीजिएगा। ट्रायंगल आएगा। अब देखो फिर से अब हमारा क्या हो गया, ये रेक्टेंगल, सर्कल और ट्रायंगल, ये ये कंप्लीट सेट बन गया। आ, लेकिन इसमें अगला एक और ब्लैंक है, तो अगला फिर से क्या आएगा? देखो फर्स्ट वाले सेट में हमारा रेक्टेंगल क्या आया, रेक्टेंगल, सर्कल, then triangle, फिर रेक्टेंगल, सर्कल, then triangle, फिर उसके बाद फिर से रेक्टेंगल, then circle, फिर ट्रायंगल। हर सेट किससे स्टार्ट हो रहा है? रेक्टेंगल से स्टार्ट हो रहा है। तो हमारा जो नेक्स्ट पैटर्न आएगा वो क्या आएगा? यस, नेक्स्ट पैटर्न फिर से क्या शुरू होगा? रेक्टेंगल से। ठीक है, तो अभी दो ही ब्लैंक था तो हमारा ये कंप्लीट हो गया फिलहाल इस पे। तो अगला सेट, अगले सेट का हमारा सिर्फ एक रेक्टेंगल बना हुआ है, बाकी की हमें ज़रूरत ही नहीं क्योंकि हमारा दो ही ब्लैंक स्पेस है। अब हमारा क्वेश्चन का हाफ पार्ट कंप्लीट हो गया। ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट पार्ट था कि इसमें कलर क्या होगा। अब हम चेक करते हैं इसमें कलर क्या है। ठीक है, तो let us check, हम कलर चेक कर लेते हैं क्या आएगा। अब सबसे फर्स्ट वाले में देखो कलर क्या आया, red, then green, then yellow, then जब तक ये रिपीट नहीं होता हम चेक कर देख लेते हैं कि क्या आ रहा है। ये then blue, फिर उसके बाद फिर से रेड आ गया। तो that means हमारे पास ये चार क्या बने, red, green, yellow and blue. उसके बाद फिर से हम कलर देखते क्या आ रहा है, red, then green, then yellow, then blue. इसका मतलब कलर वाला सेट हमारे फोर फोर कलर्स के सेट बन रहे हैं। देखो कलर्स, अभी हम बॉक्स, हम पैटर्न, इसमें हम डिज़ाइन नहीं देख रहे हैं कि कौन सी डिज़ाइन है, हम सिर्फ कलर चेक कर रहे हैं। ठीक है, तो हमारा इसमें कौन सा कलर आ गया फर्स्ट वाले सेट पे, red, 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 green, yellow, blue. ठीक है, अब फिर से हम अगर दूसरा सेट देख लेते हैं, ये चार बॉक्स, चार patterns, चार डिजाइन्स का, तो फिर से हमारे पास कलर आ गया red, green, yellow and blue. ठीक है, तो अब इसका मतलब हम अगर इन चारों को एक साथ ले लें और इन चारों को एक साथ ले लें तो कलर का पैटर्न हमारा कुछ कुछ रूल बन रहा है। इसमें क्या बन रहा है, फोर कलर्स यूज हो रहे हैं, रेड, ग्रीन, येलो, ब्लू। दूसरे वाले में भी red, green, yellow, blue. That means कि अगला जो हमारा सेट होगा उसमें फिर से क्या स्टार्ट होगा, फिर से रेड, ग्रीन, येलो, ब्लू। तो हमारा ट्रायंगल कौन से कलर का हो जाएगा, ट्रायंगल हो जाएगा हमारा कौन से कलर का, रेड कलर का। ठीक है, तो हम इसको कर, कलर कर लेते हैं, रेड कलर का ट्रायंगल बन गया हमारे पास। और थोड़ा लाइट रेड, लाइट कलर है ये मेरे पास, आप उसको, ये लगभग लगभग पिंक की तरह है, रेड के बाद आया हमारे पास ग्रीन कलर। देखो, आप चेक करके देख सकते हैं, रेड, ग्रीन, येलो, ब्लू। कौन सा कलर था? Red, green, yellow, blue. तो हम नेक्स्ट हम कौन सा कलर करेंगे? Green colour. तो इसमें आपका ग्रीन कलर हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से patterns आपका कंप्लीट हो गया। ये क्वेश्चन नंबर सी का पार्ट देखो, हमने क्वेश्चन नंबर सी को कैसे किया, दो टाइप, दो पार्ट्स में ब्रेक करके। पहले जब हमारे पास सिंपल क्वेश्चंस होते हैं तो सिंपल सिंपल आप कर सकते हो, जैसे क्वेश्चन नंबर ए का था, एक साथ आप कलर और वो एक साथ कर सकते हो। लेकिन कुछ patterns ऐसे होते हैं जिस पे आपको आ, समझ नहीं आता क्या करना है, तो उसको आप क्वेश्चन को ब्रेक करके देखिए। पहले शेप्स को चेक कर लीजिए, शेप मिल गया हमारे पास। उसके बाद हम, हमने कलर चेक किया, फिर कलर का रूल भी मिल गया हमारे पास, तो हमने कंप्लीट कर लिया आंसर क्वेश्चन नंबर सी। ऐसे क्वेश्चन नंबर डी, हम डी पर चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर डी क्या है? क्वेश्चन नंबर डी भी क्वेश्चन नंबर सी की तरह, लगभग लगभग क्वेश्चन नंबर सी की तरह है। इसमें क्या बना हुआ है देखो, अब हम पहले patterns देख लेते हैं क्या है। सबसे पहला है box, then circle, then triangle, then box, circle, triangle. और ये कौन से कलर का कलर हम बाद में देख लेते हैं। चलो बॉक्स, सर्कल, क्योंकि इसमें कोई patterns कलर का अभी दिख नहीं रहा है हमारे पास, अगर हम एक साथ देखें तो। सो हम ट्राई करते हैं कि हम पहले शेप को चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो ये तीनों देखो क्या है, अगर हम फिर से एक बार देखें तो क्वेश्चन नंबर डी में देखो बॉक्स मतलब रेक्टेंगल, सर्कल एंड ट्रायंगल, ये तीन patterns हो गया। ऐसे रेक्टेंगल, सर्कल एंड ट्रायंगल, ये तो हो गया। ऐसे रेक्टेंगल, सर्कल, फिर अगला क्या आएगा वो हम लिख सकते हैं आराम से। ऐसे ही नेक्स्ट क्या आ जाएगा, अगले में फिर से हमारा एक और सेट बन गया इधर से, ठीक है, रेक्टेंगल, सर्कल, ट्रायंगल का। तो क्या हो गया ये क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन क्या है, rectangle, circle, triangle, then rectangle, circle, triangle, फिर से रेक्टेंगल, सर्कल। अब ट्रायंगल नहीं है तो इसको ट्रायंगल कंप्लीट कर लो। इसको हम ब्लैक से करेंगे, ट्रायंगल कंप्लीट हो गया। और उसके बाद फिर से क्या आ जाएगा, बॉक्स आएगा। ये तो patterns डिज़ाइन तो सेम हो गया, ऊपर वाले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सी की तरह ही आया। लेकिन अब कलर इसमें हम चेक कर लेते हैं, कलर अब सी क्वेश्चन नंबर सी की तरह नहीं है, कुछ डिफरेंट है। तो अब कलर चेक करने के लिए हम पहले तो देखते ढूंढते हैं कि इसमें रूल कलर के लिए क्या रूल इसमें फॉलो किया गया है, ठीक है। तो पहले हम रूल चेक कर लेते हैं। देखो फर्स्ट पिक्चर ग्रीन कलर की, फिर ब्लू, then पीच कलर, ठीक है। और इसमें लेकिन सेकंड, फिर इस सेकंड में कुछ और कलर है, थर्ड में कुछ और कलर है। तो हम पहले अच्छा हम ये भी देख सकते हैं इसमें कोई पैटर्न हमको मिल नहीं रहा है। अब ये तो मिल रहा है, देखो इसमें तीन कलर्स हैं, थ्री कलर्स हैं, ग्रीन, ब्लू और पीच। इसमें भी थ्री कलर्स हैं, ग्रीन, ब्लू और पीच, लेकिन इसमें ब्लू पहले है, फिर पीच है, फिर ग्रीन है। फिर नेक्स्ट वाले सेट में क्या है, दो कलर्स हो रखे हुए हैं, पीच और ग्रीन, और इसमें कौन सा कलर नहीं है, ब्लू नहीं है। तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, ब्लू कर सकते हैं, क्योंकि थ्री कलर्स यूज हुए हैं इसमें, थ्री कलर्स यूज हुए हैं, ग्रीन, ब्लू और पीच। सेकंड वाले में भी तीन कलर यूज हो रखे हैं, फर्स्ट वाले सेट में भी तीन कलर, तो इस वाले में भी तीन कलर्स होंगे। तो इसमें पीच है, ग्रीन है, तो ब्लू नहीं है, तो हम इसमें कौन सा कलर कर लेंगे, ब्लू कलर। तो ब्लू कलर हम कर लेंगे इसमें, इसमें आ जाएगा ब्लू कलर, ठीक है। अब, अब क्वेश्चन देखते हैं कि अगला वाल, अगला जो बॉक्स बना हुआ है इसमें कौन सा कलर आएगा। फिर एक बार हम दोबारा से हम इसको चेक कर लेते हैं। देखो फर्स्ट बॉक्स में green colour, then blue colour, then peach colour. देखो तीनों के तीनों बॉक्स कौन कौन से कलर के हैं, एक बार दोबारा से हम क्लियर देख लें। फर्स्ट बॉक्स में कौन सा कलर है, ग्रीन। सेकंड जो बॉक्स हम केवल बॉक्स बॉक्स को हम अगर देखें तो क्या है, green colour, then blue colour, then peach colour, तीनों कलर हैं। और अगर हम सर्कल को देखें तो ब्लू, पीच, then green. फिर अगर हम ट्रायंगल को देखें तो क्या आ रहा है, पीच, ग्रीन एंड ब्लू। एक सीक्वेंस है, सीक्वेंस बना हुआ है कि कौन सा ब्लू के बाद कौन सा कलर आ रहा है, पीच कलर आ रहा है, ठीक है। और पीच के बाद कौन सा कलर आ रहा है, देखो फिर से रिपीट हो जाएगा ग्रीन कलर। देखो फर्स्ट येलो, ये ग्रीन बॉक्स ग्रीन कलर का है। ये थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है तो इसको आपको और ध्यान से देखना पड़ेगा। फर्स्ट वाला box green colour, second box blue colour, और जो थर्ड वाला बॉक्स है ये क्या है, पीच कलर। तीन कलर यूज हो गए। तो अगला जो तीन बॉक्सेस आएंगे वो फिर से यही कलर रिपीट होगा। That means कि इस वाले में हमारा ग्रीन कलर आएगा, ठीक है। तो और ऐसे ही अगर हम आ, ये आ, सर्कल को देखें, हम अगर अगर हम सर्कल की बात करें तो सर्कल देखो, फर्स्ट वाला circle blue colour, then peach colour, then green colour, ठीक है, blue, peach, then green colour. और ऐसे ही अगर हम तीनों कलर हैं, और ऐसे ही अगर हम ट्रायंगल को देखें तो पीच, ग्रीन, then blue, तीनों कलर है। इसके बाद फिर से ये सेट रिपीट होगा। तो हमारा नेक्स्ट जो बॉक्स आएगा वो क्या आएगा, कौन से कलर का आएगा फिर से हमारे पास? ग्रीन कलर का। इनफैक्ट ये वाला ग्रीन है, लाइट वाला, तो हम लाइट वाला ग्रीन कर लेंगे इस पे, तो आंसर ये आ जाएगा इसमें कलर। ठीक है, तो इन इन क्वेश्चंस को आपने बहुत ध्यान से करना है। ठीक है, ये तो आपका ये क्वेश्चन हो गया। ऐसे क्वेश्चन नंबर, ये तो थे number design patterns, design colours से बने हुए हैं, शेप्स के patterns हो गए। ठीक है, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं नंबर, नंबर patterns. तो question number twenty nine, complete the following number patterns. ठीक है, इसमें आपको patterns दे रखे हैं और ये क्या है, नंबर्स के patterns बने हुए हैं। ठीक है, तो इसमें नंबर्स, नेक्स्ट नंबर क्या आएगा आपको ये चेक करना है। तो आप वो फिर से आपको क्वेश्चन कभी भी जब टेस्ट होगा उसमें आपको रूल लिखा हुआ नहीं मिलेगा, आपको रूल खुद से सर्च करना है इसमें कि क्या रूल है इसमें। तो फर्स्ट हम देखते हैं question number A, two four six eight ten. अगर आप देखोगे तो इसमें क्या है, टू के बाद एक आ, एक स्किप करके फोर है, मतलब थ्री नहीं है फिर फोर है, फिर फाइव नहीं है फिर सिक्स है, सेवन को नहीं लिखा है फिर एट है। एक तरीके से टू की टेबल बन रही है, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, तो अक्सर अगला क्या आ जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, फिर उसके बाद क्या आ जाएगा फोर्टीन। ये तो आसान है, आपके टू की टेबल बन रही है। ठीक है, तो या फिर आपकी टू की टेबल बन रही है, या फिर आप ये कह सकते हो कि इसमें हर एक नंबर में क्या हो रहा है, प्लस टू होते जा रहा है। ठीक है, इसमें प्लस टू, इसमें प्लस टू होके ये आ गया, फिर से प्लस टू होके क्या आ गया, सिक्स आ गया, मतलब प्लस टू वाला रूल हो रहा है इस पर, या फिर मल्टीप्लाई बाय टू हो रहा है, मल्टीप्लाई बाय टू नहीं हो रहा है बल्कि ये क्या है, प्लस टू होते जा रहा है, plus two plus two plus two. ठीक है, तो ये इसका रूल हो गया, एड प्लस टू वाला रूल हो गया इसका, addition of two, add add two, ये इसका रूल हो गया। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम अगर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में नंबर्स कुछ अलग अलग तरीके से लिखे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर बी में वन, वन के बाद टू, then three, then four नहीं है, फाइव है, फिर एट है, फिर थर्टीन है। इसको अगर ध्यान से देखोगे तो आपको मिलेगा जब हम वन और टू को प्लस करते हैं, वन और टू को इन दोनों को प्लस करते हैं तो आपको आंसर मिलता है थ्री। ठीक है, one plus two is three. और जब हम इन दोनों को प्लस करते हैं टू और थ्री को, तो आंसर मिलता है आपको फाइव। ठीक है, मतलब अग, पिछले वाले दो नंबर्स को ऐड करके अगला नंबर मिल रहा है हमें। टू और थ्री को ऐड किया तो हमारे पास फाइव मिल गया। ऐसे जब हम फाइव और थ्री को ऐड प्लस कर रहे हैं, five six seven eight, five plus three is again eight, तो एट मिल रहा है हमें। ठीक है, इसी तरीके से जब हम फाइव प्लस एट कर रहे हैं फाइव और एट को प्लस कर रहे हैं, एट को और फाइव को, तो एट प्लस फाइव कितना आ रहा है, थर्टीन आ रहा है। तो ये अगला नंबर बन जा रहा है। तो अब हमें अगला नंबर कैसे मिलेगा, जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे, that means eight और थर्टीन को प्लस करेंगे तो हमारे पास यहाँ नंबर मिल जाएगा। तो एट प्लस थर्टीन कितना आ जाएगा, ऐड करो इसको, ट्वेंटी वन। तो हमारा इधर आंसर कितना आ जाएगा, आंसर will be first वाले ब्लैंक स्पेस में क्या आ जाएगा, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन आ गया। और नेक्स्ट वाला ब्लैंक है तो फिर से ये रूल फॉलो होगा, फिर से ये रूल फॉलो होगा, फिर से हम इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, फिर से हमारे पास फिर आंसर क्या आ जाएगा, फिर ऐड करेंगे तो देखो थ्री प्लस वन फोर और टू प्लस वन थ्री, तो थर्टी फोर हमारे पास आंसर आ जाएगा। ओके, तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। अगर आपको समझ नहीं आया तो एक बार मैं फिर से आपको बता दे बता रही हूँ। जब आप इन दोनों को प्लस करोगे, one plus two is three, okay, now add two plus three. अब जब आप टू और थ्री को प्लस कर रहे हो तो आंसर क्या आ रहा है, फाइव आ रहा है। Three plus two is five, ठीक है। और अगर हम थ्री और फाइव को प्लस कर रहे हैं तो हमारे पास आंसर क्या आ रहा है, देखो five plus three is eight, eight, eight आ रहा है। और जब हम अगला देखो पिछले दो नंबर्स को ऐड करके अगला नंबर आ रहा है हमारे पास, तो अब एट प्लस फाइव को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जा रहा है, थर्टीन आ जा रहा है, ठीक है। तो इसी तरीके से अगला नंबर हमें कैसे मिलेगा, जब हम क्या करेंगे, एट और थ्री थर्टीन को प्लस करेंगे तो हमारे पास यहाँ नंबर मिल जाएगा। तो थर्टीन प्लस एट कितना आ गया, ट्वेंटी वन। ओके, now अगला नंबर फिर हमें एक और नंबर चाहिए, तो फिर हम क्या करेंगे, फिर से इन दो नंबर्स को ऐड कर लेंगे ट्वेंटी वन और थर्टी थर्टीन को, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, थर्टी फोर। तो इस तरीके से रूल आपको अपने आप सर्च करना है। ओके, तो इसको आप अच्छे से सर्च करके तब आप इसको सॉल्व करेंगे, ठीक। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम चेक कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सी। अब देखो zero two one three two four three five, इसको बड़े ध्यान से देखना पड़ेगा, क्वेश्चन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, आपको इसको ट्रिक समझनी पड़ेगी। तो अब इस समझने के लिए अब मैं बता रही हूँ ज़रा इसमें क्या हर क्या हो रहा है। जब आप ज़ीरो में क्या कर रहे हैं, प्लस टू कर रहे हैं, तो क्या मिल रहा है आपको, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लूँ।
ज़ीरो में जब हम क्या कर रहे हैं, प्लस टू कर रहे हैं तो आपको क्या मिल रहा है? टू मिल रहा है। और जब हम टू में से माइनस वन कर रहे हैं तो क्या मिल रहा है आपको? वन मिल रहा है। ठीक है? और फिर से जब हम प्लस टू कर रहे हैं तो क्या मिल रहा है आपको? वन में प्लस टू करेंगे तो थ्री मिल रहा है। और थ्री में हम जब माइनस वन करेंगे, एक माइनस करेंगे तो टू मिलेगा। ठीक है? अब देखते जाइए, अब टू में फिर से हम प्लस टू करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? फोर मिलेगा। फिर से हम फोर में वन माइनस कर देंगे तो क्या मिलेगा? थ्री मिलेगा। देखो एक पैटर्न बन रहा है ये। ये पैटर्न किस तरीके का पैटर्न बन रहा है? हम क्या कर रहे हैं नंबर पे एक बार हम प्लस टू कर रहे हैं, टू ऐड कर रहे हैं, दूसरी अगली बार हम वन माइनस कर दे रहे हैं, फिर हम टू ऐड कर रहे हैं, फिर से हम एक सब्ट्रैक्ट वन सब्ट्रैक्ट कर दे रहे हैं, फिर से प्लस टू कर रहे हैं, फिर से माइनस वन कर रहे हैं। तो नेक्स्ट टर्न किसकी आएगी? नेक्स्ट टर्न आएगी फिर से, अब माइनस वन हो चुका है तो अगला आएगा प्लस टू, तो अगला फिर से हम प्लस टू करेंगे तो क्या आया? थ्री में प्लस टू फाइव। ठीक है, अब प्लस टू हो गया, अब अगला टर्न किसका है? माइनस वन का। तो अब फाइव में से वन माइनस करेंगे तो कितना आ गया answer? Four. Okay, then again next हमारा हमारे पास क्या मिल जाएगा? अब माइनस प्लस टू हो गया, माइनस वन हो गया, अब टर्न किसकी है? प्लस टू की। तो आप फोर में प्लस टू करेंगे तो कितना आ जाएगा? सिक्स। ठीक है, तो इस तरीके से नंबर patterns को हम ऐसे भी आप इस तरीके के भी नंबर patterns होते हैं, आपको ऐसे सॉल्व करना है। ठीक है, ये कुछ एग्जांपल्स मैं आपको बता रही हूँ। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर डी में हम चलते हैं। ज़ीरो ज़ीरो के बाद वन, फिर उसके बाद क्या आ रहा है? फोर आ रहा है। फिर उसके बाद क्या आ जा रहा है? नाइन आ जा रहा है। तो क्या हो रहा है इसको आप थोड़ा सोचना पड़ेगा क्या हो रहा है इसमें। देखो ज़ीरो में हम क्या कर रहे हैं? प्लस वन कर रहे हैं। ठीक है, अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं। ज़ीरो में जब हम प्लस वन कर रहे हैं तो क्या आ रहा है? वन आ रहा है। अब हम प्लस थ्री जब कर रहे हैं तो क्या आ रहा है? फोर आ रहा है। अब इसमें और इसमें कितना डिफरेंस है देखो, प्लस फाइव हम कर रहे हैं तो क्या आ रहा है? नाइन आ रहा है। अब नाइन में हम प्लस कितना कर रहे हैं? सेवन कर रहे हैं तो कितना आ रहा है? सिक्सटीन आ रहा है। देखो ये हम कैसे कैसे ऐड कर रहे हैं। फर्स्ट वाले में हमने वन ऐड किया, उसके बाद थ्री ऐड किया। देखो इसमें फर्स्ट वाले में वन ऐड किया, सेकंड वाले में थ्री ऐड किया, फोर्थ वाले उसके अगले वाले में फाइव, फिर उसके अगले में सेवन। देखो ये जो नंबर्स है ना, वन थ्री फाइव सेवन, सब क्या है? इवन है या ऑड है?
ऑड हैं, वेरी गुड, ऑड नंबर्स हैं। That means हमारा क्या है, वन के बाद टू छोड़ दिया, थ्री ऐड किया, फोर छोड़ दिया, फाइव ऐड किया, सिक्स छोड़ दिया, सेवन ऐड किया। उसके बाद फिर से हम एट छोड़ेंगे और प्लस कितना करेंगे, प्लस नाइन ऐड कर लेंगे। तो अब हमारे पास क्या नंबर मिलेगा, नाइन जब ऐड कर लेंगे तो कितना मिलेगा, ट्वेंटी फाइव। ओके, जब हम नाइन ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा आंसर, देखो इसको हम थोड़ा सा ऊपर लिख लेते हैं, प्लस नाइन करा तो हमारे पास आंसर कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव। अब एक ही बॉक्स है, अगर एक और होता तो हम फिर अगला इलेवन ऐड करते नाइन के बाद, क्योंकि टेन तो और इवन हो गया, इवन को छोड़ दे रहे और को ऐड कर दे रहे, ठीक है। तो ये रूल आपको खुद से फाइंड करना है, खुद से ढूंढना है, ठीक है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन, हमारे पास अभी टू फोर सिक्स एट वाला हमने क्वेश्चन पहले कर दिया, ठीक है। अब इसमें हमारे पास इसमें कुछ थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड इसमें मैंने किया है। इस क्वेश्चन में क्या किया है मैंने, देखो फर्स्ट वाला है ज़ीरो पॉइंट टू, अब पॉइंट वाला फ्रैक्शनल नंबर है ये पॉइंट टू, सेकेंड नंबर है पॉइंट फोर, थर्ड है पॉइंट सिक्स। तो इसमें क्या हो रहा है, ये इसमें क्या हो रहा है, ये पॉइंट ऐड हो रहे हैं, पॉइंट टू ऐड हो रहा है। देखो फर्स्ट वाले में जब हम पॉइंट टू ऐड करेंगे, zero point two, zero point two में ज़ीरो पॉइंट टू था, ठीक है। अब जब इसमें पॉइंट टू और हमने ऐड कर दिया तो कितना आ गया, फोर, ज़ीरो पॉइंट फोर आ गया। देखो हमने क्या किया, प्लस पॉइंट टू, ठीक है। सभी में देखो फर्स्ट वाले में पॉइंट टू ऐड किया तो पॉइंट फोर आ गया। अब सेकंड वाले में फिर से हमने क्या किया, सेकंड वाले में फिर से हमने क्या किया, फिर से हमने पॉइंट टू ऐड कर दिया, फिर से पॉइंट टू ऐड कर दिया तो फिर से हमें क्या मिल गया, फोर और टू सिक्स पॉइंट ज़ीरो, तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स मिल गया। अब हम इसमें फिर से हम पॉइंट टू ऐड कर देंगे इसमें, तो फिर हमें क्या मिल जाएगा, सिक्स प्लस टू कितना आ गया, एट, और ये पॉइंट ज़ीरो। तो इसमें हमारा क्या आएगा क्वेश्चन का जो नेक्स्ट ब्लैंक स्पेस है, आंसर मिला हमें ज़ीरो पॉइंट एट। पॉइंट मेरा अच्छे से नहीं बन रहा है, आप इसको अच्छे से लिखिए, ज़ीरो पॉइंट एट। ओके, अब हम आगे और देखते हैं क्योंकि एक और ब्लैंक स्पेस है, तो हमारा रूल क्या था, हमारा हम पॉइंट टू ऐड कर रहे थे, इसमें स्पेस नहीं है, मैं इसको लिख रही हूँ यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट एट था, इसमें हमने फिर से पॉइंट टू ऐड कर दिया इसमें। Now look at this, eight plus two कितना हो गया, एट में टू जब ऐड करते हैं तो टेन हो जाता है, तो हम लिख देंगे टेन का ज़ीरो इधर वन कैरी इधर, तो इधर आ गया वन, ठीक है। और डेसिमल हमारा बिल्कुल एक सीध में होना चाहिए, तो डेसिमल आ गया यहाँ, तो हमारे पास आंसर क्या आया, वन पॉइंट ज़ीरो। ओके, तो हमारा नेक्स्ट जो नंबर आया, क्या आया? वन पॉइंट ज़ीरो। ठीक है, तो ये हमारा आंसर हो गया। तो आज के जो क्वेश्चन है आप बड़े ध्यान से समझिए उसको अच्छे से और फिर आप अपनी कॉपी में करिए, ओके।